Town के लोगों के हो रहे है murders by someone जो बला सकता है deadly spirits ये आपके body को control कर सकते हैं आपको existence से erase कर सकते हैं एक unstoppable army को समय करने के साथ साथ वक्त को भी freeze कर सकते हैं Imagine इस game में आप फ़स गहे हैं, what will you do? आज हम breakdown करेंगे movie जो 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 बिजार adventure, diamond is unbreakable, so with spoiler warning ahead, let's start the breakdown आज की रात इस killer के जिंदगी की बैस दिन होने वाली है, वो already लोगों के murders कर रहा है और पुलिस उसे पकड़ने के लिए यहाँ पर आच चुकी है पुलिस हों में enter करते हैं, लेकिन serial killer चट पर भागता है, इससे पहले कि उसे पकड़ पाए, बैस तवे killer किसी तरह सड़क तक आप पहुंचता है और उसे अपने सामने अपने हाथ में boy and arrow पकड़ा एक mistress archer दिखता है, फिर एक arrow killer के गले को चीरती हुई इसके जान ले लेती है आर्चर जैसे अपनी तीर वापस निकाल लेता है, मरावा killer हिले लगता है, वो फिर से जिन्दा हो चुका है और यह mistress archer इस पर बहुत impressed है कि यह killer कितना dangerous है, station में पुलिस उससे पूछताच कर रहे है and suddenly वो realize करते हैं कि कमरा पानी से बढ़ चुका है जो अचानक फ्लोर से बुलिट्स की तरह shoot up होने लगती है और सारे police officers यहाँ पर मारे जाते है आखरी guard को मारते हुए killer अब एक ऐसी power के साथ escape कर गया है जिससे पूरे police department का खात्मा कर चुका है और से रोक सकता है बस एक और आदमी अब हम हिरो सी कोईची नाम के एक high school student को देखते हैं जो हाली में इस town में आया है as an exchange student अपने school के दूसरे दिनकल excited कोईची अपनी बाइक पर निकल पड़ता है नाम बीच रास्ते के एक एल्ली में दूसरे school के दो बल्दमा स्ट्वेंट्स कोईची को बुली करते है लेकली उनका ध्यानवेने cross करते एक दूसरे स्ट्वेंट पर जाती है अब कोईची को छोड कर यह दोनों उसे बुली करने की कोशिश करते हैं इस बंदे को इससे कोई फरक नहीं पढ़ रहा था एंड उने सौरी कहते हुए अपने रास्ते जाने लगता है ना दो बुलीज अलेक ऐसे कैसे चले जाओगे एंड इस लड़के के हैस्टाल का मजाक वड़ाते हैं यह इ जब बुलीज को अपनी स्टाल में वण करते हुए कहता है कि जो कोई भी उसके है स्टाल का मजाक उड़ाएगा वो से नहीं चोड़ेगा और वापस अपने रस्ते जाने लगता है कूंसे सना बुलीज का चेहरा पूरी तरह से नॉर्मल हो जाती है जैसे कभी कोई फाइट हुई ना हो दोनों बुलीज अब इस पर डरते हुए यहां से भाग जाते हैं प्रॉब्लम से बचाने के लिए कोईची इसे थैंक्स कहता है और ध्यान से देखने पर कोईची उसे पैचान लेता है लड़का दरसल उसी के स्कूल में पढ़ता है और इस नेम इस जो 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 के बारे में सोच रहा था कि उसने उस सैली में वो सब कैसे किया यहां पर एक दूसरी ट्रेंड युका को आती है जिससे क्लास टीचर ने नियूले जोंट कोईची की मदद करने के लिए एसान किया है और हम क्लियरली नोटिस कर पाते हैं देट युका को इस करके जमीन पर गिर जाता है उसकी डेट बॉड़ी के अंदर से वही पानी अब बाहर निकल कर उसकी फ्रेंड को पोजस्ट कर लेती है और उसकी आंके अब काली हो जाती है स्कूल से लौटते वक कोई चीज सी पोजस्ट आदमी को देखता है जो एक लड़की को हस्टेज पनाया हुआ है एंड जो जो यहां पर नोटिस करता है किस आदमी के आँकों के साथ कुछ तो गड़ बढ़ है उसे कोई ट्रबल नहीं चाहिए इसलिए हो चुप-चाप जाने लगता है लेकिन जैसे पोजस्ट आदमी उसकी बालों के इंसल्ट करता है दैट सिट ही इस ए ओके नाव इससे हम यह तो पता चलता है कि जो जो क्लियरली है सूपर पावर्स एंड उस चीजों को रिस्टोर यानि कि पहले जैसा कर सकता है एंड सेकंड यह किस एंटिटी को कंट्रोल कर रहा आदमी थोड़ी दूर बैठा वही किलर है पोलिस आने से पहले जो जो यहां को अपनी ताकत बनाओ लेकिन बिजनसमें दम तोड़ देता है और आर्चर इस पर बहुत डिसापॉंटेड है और अपनी तीर वापस लिए फिर से कहीं पर गायब हो जाता है ओके सो तीर ने किलर को वाटर कंट्रोलिंग पावर से एंड उसी तीर ने इस बिजनसमें को अ लेता है जिसके चलती वह आलमुस्ट नीचे गिनने वाला है विफो कि वो ग्राउंड को हिट करें वक्त ठेहर जाती है और कोईची अब किसी तरह वापस अपने पैरों पर खड़ा है इस आदमे के पास भी सूपर पावर्स हैं अब जो कुछ भी हुआ यह इसी नहीं किया यब कोईची से जोजो के बारे में पूछता है जिस पर वो उसकी मदद करते हुए कोईची जोजो के पास जागर उससे कहता है कि यह आदमी उससे कुछ बात करना चाहता है लेकिन जोजो ने इसे अपनी जिन्देगी में पहले कभी भी नहीं देखा है यह कुद को एजो जोजो आन फुरीटारो इंट्रो इंट्टीडूस करता है क्यो जोजो का नेफ्यु यानि की बोता है जोजो की पिता जोसफ जोजठ अब भी जिन्दा थी जनके पास बहुत सारी जाएदाद है जिनके प वालों के इंसल्ट होने पर जोजो अगेन गुश्ता हो चुका है जोजो अटेक्स लेकिन इस बार उसकी टककर एक स्टॉंग ओपनेंट से हुई है जो तारो इस एक्स्पेइन करता है कि यह पावर स्पिर्ट्स जो उनके पास है इन्हें कहते हैं स्टेंड्स और सिर्फ एक जो तारो की पावर यानिकि उसके स्टैंड टाइम को स्टॉप कर सकती है और जो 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 पर बाहरी पढ़ रहा है जो जो को इन सब में नहीं पढ़ना था इसलों अपने हार मान लेता है और जो तारो को पिछले दिन की इंसिडेंट शेर करके यहां से चले आता है बड़ ज को यूज करने के लिए उसे किसी पाने के सोर्स के करीब रहना होगा लेकिन जल्दे टाउन में एक रिंस्ट्रॉम एप्रोच कर रही है और इससे एंजिलो और भी जादर डेंजरस बनने वाला है इससे पहले कि जोजो को वर्ण करें एंजिलो और जोजो को ट्रैक करते हुए उसके घरा पहुचा है बारिश होनी शुरू होती है और किलर अपनी स्टैंड को जोजो और उसकी फैमिली को खतम करने के लिए कमांड करता है वैल किसी दूसरे नॉर्मल दिन एंजिलो की पावर पे बहुत सारे लिमिटेशन होती लेकिन बारिश होने की वज़े से आज उ वहार स्टैंड को उसमें कैद कर लेता है मदर कुछ भी नोटिस नहींहीं कर दी और घर के बाहर चिरिका बाऎला जी बड़ाप बैब द्यान को उसे एक तीज आवाज आती है उसका ध्यान टेबल पर रखे बोटल पर जाती है जो अब वहाँ पर नहीं था ओपर चेक करने पर उसे उसके ग्रेंट पर अपने कमरे में मरे वे फर्श पर पड़े मिलते हैं जो तारों भी यहाँ पर आप पहुंचता है जो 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 को अपनी स्टैंड से दादाजी को दोबारा जिन्दा करने की कोशिश करते हुए देखता है लेकिन यह पॉसिबल नहीं था बहले ही उसके स्टैंड से वो चीजों को पहले जैसा दोबारा रिस्टूर कर सकता है लेकिन वो किसी मरे वोगो जिन्दा नहीं कर सकता जो तारों को नीच नीचे आकर उस स्टेंड से फाइट करने लगता है जिस पर स्टेंड सडनले गया बजाती है और नीचे से जोजो के गले पर अटक कर देती है कोच इंचे समौत के करीब खड़ा जोजो बच जाता है जब जोतारो टाइम फ्रीज करते हुए वाटर स्टेंड को पंच करता है वाटर स्टेंड इन दोनों से हार रहा है इसले अपनी टैक्टिक्स को चेंज करते हुए वो दोबारा कहीं पर गयब हो जाता है यहाँ पर जोतारो जोजो से अपनी चोट को हील करने के लिए कहता है और हमें पता चलता है कि जोजो अपनी पावर से खुद को हील नहीं कर स सकता है एंड स्टीम से अच्छा ऑप्शन घर के अंदर फैलने के लिए क्या हो सकता है लेगिन अब उसकी स्पीड थोड़ी स्लो गई है भाब पूरे कमरे में स्पैड होने लगती है और जो जो कमरे की दिवार को तोड़ते हुए दूसरे कमरे में चले जाते हैं बट दिस इस अट्रैप कमरे के कोने में एक हुमेड़े फायर मशीन अखवी है और कमरे में वो दोनों अद्धूशन मिस्ट यानि की धून से घिर वे हैं वाटर स्टेंड जो जो पर अटेक कर देती है और उसके मूँ से उसके बौड़ी में एंटर कर जाती है एंड किलर अल बौड़ी के अंदर अब उन्हें दोबारा रिकंस्ट्रक कर लिया है गलव्स को जोड़ जोड़ से सिक करने पर उन्हें घर के बाहर से किसी की आवाज आती है इसका पीछा करने पर उन्हें वहीं सीर किलर मिलता है और इससे हमें ये पता चलता है कि स्टैंड को चोट के वे पत्थर पर पंच करता है और फिर अपने पावर से उस पत्थर को दोबारा रिश्टोर कर दीता है जैसे किलर उसके अंदर ही ट्रैप हो जाता है and now he's dead next day जोजो अपने दादा जी की funeral attend कर रहा है and he notices कि उस पर कोई नजर के हुए है उसका पीछा करते हुए वे खाली पड़े हुए building तक आप पहुँचता है जहांपर कोईची भी उसके साथ आने देने के लिए insist करता है अंदर जाने पर उनकी मुलाकात इस लड़के से होती है जो out of nowhere आकर कोईची को के करते हुए जमीन पर गिरा देता है वो कोईची के चेश्ट पर अपना पैर रखता है जिस पर जोजो उसे करने से मना करता है और अचानक एक arrow आकर कोईची को बुरी तरह से गायल कर देती है यह खुद का नाम ओकियासू बताता है और यह आर्चर का भाई है उसके पीचे से उसका stand the hand बाहर आता है और आर्च hand kud को आजात कर लेता है और जोजो बचने के लेट डॉजिस और यहाँ पर hand swing करती हुई एक sign पर touch हो जाती है जोजो देखता है कि अब उस sign का एक part कहीं पर missing है यानि कि ओकियासू के stand power है erasing things यानि कि चीजों को मिटाना और जितनी इरिज होने के बाद बच जाती है उन्ह सामने से हड जाता है ओकियास अब गलती से अपने सामने रखे statue और उसके बीच की space को erase कर देता है जिससे statue आकर उसे टकराती है और जोजो जोजो जल्दी से कोईचे को डोने लगता है चाहां पर खुन के दागों का पीछा करते हुए वो घर के अंदर उसी आर्चर तक जाता है पीछे पलेटने पर एक machine gun उस पर fire करने लगती है वो सामने से हड जाता है और अब ओकियासू को गोली लग जाती है वहापे सुटकर ओकियासू को बचाने लगता है और इसमें उसके हाथ पर भी बहुत सारी छोटी छोटी बुलिट्स लग जाती है और इस स्टार लेता है अब दोबारा दोड़ते वे वो उपर जाता है तो आर्चर वहाँ पर नहीं था और कोईची अभी जख्मी कमरे के बीच में पड़ा हुआ था ओकियासू यहाँ पर आकर अपनी अबिलेटी से कोईची को खीच लेता है और जो जो उसे भी हील करने लगता है ओकिय मगर deadly soldier troop called bad company को कहीं पर भी summon कर सकता है टैंक्स, mini soldiers और helicopter उन्हें हर तरफ से गेल लेते हैं जो जो अपनी bench दे रहा है उन्हें रोकने में मगर helicopter की missile बराज के सामने वो कमजोर पढ़ रहा है ना कोईची एक टैंक को उनके पास आते देखता है और जो जो को जली से warn करता है इ क्योंकि वो जानना चाहता है कि कोईची को consistent power मिली है, soldier उसके pair पर step करता है जिससे एक giant egg unleash होकर float होने लगती है, that means कोईची को एक बगवा stand मिली है जिसके power है एक बड़ा अंडा, nice, archer इन पर हमला करें इससे पहले ही army को head on fight कर देवे जो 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 अपना best देता है बड़ नहीं सकता और soldiers उस command को execute ना करने तक और कुछ भी नहीं सुनते, helicopter जो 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 पर अपने missile launch कर देती है और जो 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 अपनी बची कुछी ताकत के साथ उन्हें रोक लेता है, बट इसी के साथ ओ बिलकुल ठक चुका है और कोईची भी अब defenseless and lachar है, कोईची हार नहीं मान और इससे उसके stand power evolve जाती है, एक cracks और अंदर से एक tiny creature बाहर आता है, हवा को punch करता है और नीचे कर जाता है, it's still a useless stand and archer को इसकी कोई भी जरुवत नहीं थी, इसलिए वो इसे माने जा रहा है, बट जो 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 ना अपना master plan use करता है और पहले destroy की missiles को अपनी stand से restore करते हुए उनकी direction archer पर ही turn कर दीता है, archer अपने solar से missile को रोकने का order देता है, लेकिन उसे पहले ही उन्हें कमांड अलड़ी दे दिया है, इसलिए उसे protect नहीं कर सकते, मिसल आकर archer को hit कर जाती है और उसकी stand bad company कायव हो जाती है, ना उपर से आवाज आने पर कोई चीज जाकर जो अब एक इनसान नहीं रहे और एक immortal creature या यू कहे कि एक ऐसे monster बन गया है, जिसे मारा नहीं जा सकता, archer boy and arrow की मदल से strong stand users की तलाश कर रहा है, जो उसके immortal father को इस हालत से मार कर उन्हें आजाद कर सके, जिसमें अब तक उसे कामया भी नहीं मिली, monster इक पुराने box के अंदर बागी है, जो जो ऑफर्स के अपनी stand से उस bow and arrow को destroy कर देगा, ओकियासू agrees, लेकिन उसका बड़ा भाई कीचू ऑफर्स टुगरा कर यहां से जाने लगता है, suddenly करीबात एक strange आवास से उसके कदम रुप जाते है, window crash करते हुई कोई चीज कमरे में land करती है, and it's a toy cast stand, जो ओक का stand भी वापस window से कूथ कर भाग जाती है, and इसे के साथ अब सब कुछ ठीक हो चुका है, लेकिन सिर्फ अभी के लिए, जलती चोजो का सामना एक बहुत ही खतनाक stand user से होने वाली है, and यह toy का stand उसी Mr. Stand user ने बेजी थी, movie end होने से पहले, हम इन न्यूस से कुछ college girl के missing होने क report मिलती है, और table पर एक paper bag में रखा हुआ, कटा हुआ हाथ है, and यह उसी Mr. Stand user का काम है, जो अपनी killings अल्रेडी शुरू कर चुका है, तो यह थी Jojo's Desire Adventure, diamond is unbreakable का पूरा breakdown, I hope कि आपको पसंद आया, but title में diamond से क्या मतलब है, the answer is, diamond Jojo के stand power का नाम है, तो आपको कौन सा stand चाह मुझे comment में जरूर बताएं, वीडियो पसंद आयो, तो like the video, share and subscribe, thank you for your love, this is moving short